गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। बच्चों, आज मैं practice set two MCQ on colour बता रही हूँ। पिछले वीडियो में मैंने आपको कलर से संबंधित डिटेल्स चर्चा की है, कलर के थ्योरी के बारे में बताया है, प्रा रंग योजना क्या है, मुंसल कलर में कितने प्राइमरी कलर हैं, एक रंगीय योजना किसको कहते हैं, समीपवर्ती रंग योजना किसको कहते हैं, इस इससे भी संबंधित मैंने बहुत सारी बातें आपको बताई है। पूरक रंग क्या होता है, सेकेंडरी रंग क्या होता है, प्राइमरी कलर कौन से हैं, ठंडा रंग कौन सा है, गर्म रंग कौन सा है, रंगों का मानव के स्वभाव पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्या भावनात्मक संबंध जुड़ा हुआ रहता है, इससे संबंधित मैंने डिटेल्स आपको बताई है। तो आप अगर इन वीडियो को नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ उस वीडियो को देख लेना। और आज मैं आपको कुछ क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, इसका आप आंसर दीजिएगा। मैं चाहती हूँ और आज मैं क्वेश्चन केवल पूछूंगी, आंसर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी, तो आप ध्यान से मेरे क्वेश्चंस को सुनो। क्वेश्चन नंबर भी बताते जाऊंगी एक एक करके। पहला है, निम्न में से किस रंग का उपयोग किसी भी कमरे में किया जा सकता है? कौन सा ऐसा रंग है जिसका उपयोग आप कहीं भी बेहिचक होकर के कोई भी कमरे में कर सकते हैं? पहला है पीला, दूसरा है भूरा, तीसरा है हरा और चौथा है सफेद। करेक्ट आंसर क्या है? आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं चेक करूंगी और आपको सही आंसर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि छत की ऊंचाई, छत है ना अपना, छत की ऊंचाई अगर बहुत अधिक है तो उसकी पुताई की जानी चाहिए। अगर छत की ऊंचाई बहुत अधिक है, जैसे किला वगैरह हम जाते हो देखने के लिए, म्यूजियम जाते हो देखने के लिए, है ना, तो उस छत की ऊंचाई अगर बहुत अधिक है तो उसकी पुताई की जानी चाहिए हल्के रंग से, गहरे रंग से, काले रंग से, या इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या है ये बताना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर क्वेश्चन है आपका, यदि कमरे या हॉल की छत नीची है, आप मॉल में अगर हम देखते हो ना, छत जो आपका मकान रहता है तो ग्यारह फीट, दस फीट, बारह फीट आप छत लेते हो, और अगर मॉल वगैरह में देखते हो तो नौ फीट, आठ फीट, सात फीट ऐसे उनकी हाइट रहती है। तो यदि कमरे या हॉल की छत नीची है तो उसकी पुताई की जानी चाहिए। कैसे? भूरे रंग से, गहरे रंग से, सफ़ेद रंग से या उपरोक्त सभी? कौन सा बेहतर विकल्प है? विकल्प पूछे जा रहे हैं आपसे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। विक्टोरियन रंग होते हैं, विक्टोरियन रंग होते हैं कौन सा? तीव्र, गर्म एवं तड़क भड़क वाले, हल्के एवं मृदु, चमकीले या इनमें से कोई नहीं। विक्टोरियन रंग होते हैं, कौन से होते हैं विक्टोरियन रंग बोलो? तीव्र, गर्म एवं तड़क भड़क वाले, दूसरा होता है हल्के एवं मृदु, तीसरा होता है चमकीले, चौथा होता है इनमें से कोई नहीं। कौन सा करेक्ट आंसर है? अब क्वेश्चन नंबर पांचवा, क्वेश्चन नंबर पांचवा है, गर्मी के मौसम के लिए अनुकूल रंग है। गर्मी के मौसम के लिए अनुकूल रंग है कौन सा? पहला काला, दूसरा सफ़ेद, तीसरा चटक लाल रंग, चौथा भूरा। कौन सा रंग है गर्मी के मौसम के लिए अनुकूल रंग? चलो आपको सबको पता है, सब गर्मी में कैसा कपड़ा पहनना चाहते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जिन स्थानों की जलवायु नम हो वहां प्रयोग किया जाना चाहिए। जिन स्थानों की जलवायु नम हो वहां प्रयोग किया जाना चाहिए कौन सा रंग? बादामी, सफ़ेद, उपरोक्त दोनों ही, ये इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर आप ये छठा क्वेश्चन था कि जिन स्थानों की जलवायु नम हो वहां प्रयोग किया जाना चाहिए बादामी रंग का, सफ़ेद रंग का, उपरोक्त दोनों ही या इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा ये बताना। क्वेश्चन नंबर आपका है अब सातवां, ध्यान से सुनो।
छोटे कमरों की पुताई की जानी चाहिए। जो कमरा छोटा है उसकी पुताई कैसे की जानी चाहिए? हल्के ठंडे रंग से, हल्के गर्म रंग से, उपरोक्त दोनों ही, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। अगर कमरा छोटा है तो उस कमरे की पुताई की जानी चाहिए हल्के ठंडे रंग से, हल्के गर्म रंग से, या उपरोक्त दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है आठवां आपका, वर्गाकार कमरा है। ऐसे कमरा जनरली आयताकार होता है। वास्तुशास्त्र के हिसाब से भी आपका मकान के लिए आप ज़मीन जो खरीदते हो वो भी आयताकार होना चाहिए, कमरा भी आपका आयताकार होना चाहिए। लेकिन कई जगहों में कई बार आपको ऐसा स्पेस नहीं मिल पाता, आयताकार कमरा नहीं मिल पाता है। वर्गाकार अगर है, मान लो कमरा आपका वर्गाकार है, तो वर्गाकार कमरे को सुंदर बनाने के लिए प्रयोग किया जाना चाहिए गर्म रंगों का, ठंडे रंगों का, उपरोक्त दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं। क्या सही आंसर है ये बताओ आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर आपका है नौवां। ये नौवां क्वेश्चन नंबर क्या है कि रंग संयोजन को प्रभावित करने वाले कारक हैं। कलर कॉम्बिनेशन को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, इससे संबंधित प्रश्न है आपका वो ये कि रंग संयोजन करने को प्रभावित करने वाले कारक हैं। पहला प्रकाश, दूसरा मौसम, तीसरा शैली, चौथा उपरोक्त सभी। क्या है सही आंसर? प्रकाश, मौसम, शैली, उपरोक्त सभी। करेक्ट आंसर आपका अभी नहीं बताऊंगी, सॉरी मैं बताने जा रही थी क्योंकि क्वेश्चन का आंसर आपको देना है, मुझे नहीं देना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीपवर्ती रंग योजना को कहते हैं। समीपवर्ती रंग योजना का दूसरा नाम है क्या है? सादृश्य रंग योजना पहला ऑप्शन, दूसरा पूरक रंग योजना, तीसरा असंबद्ध रंग योजना, चौथा इनमें से कोई नहीं। कौन सा सही आंसर है? करेक्ट आंसर बताएं। समीपवर्ती रंग योजना को कहते हैं सादृश्य रंग योजना, पूरक रंग योजना, असंबद्ध रंग योजना, या इनमें से कोई नहीं।
क्या सही आंसर है? बोलो। चलो अब क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा। ग्यारहवा है, दोहरी रंग योजना में होते हैं। दोहरी रंग योजना, डबल कलर स्कीम में होते हैं दो प्रमुख रंग एक सहायक रंग, दो प्रमुख रंग दो सहायक रंग, एक प्रमुख रंग दो सहायक रंग, या एक प्रमुख रंग और एक सहायक रंग। दोहरी रंग योजना में रंग संयोजन में काम में लिया जाता है। ऑप्शन पहला, दो प्रमुख रंग एक सहायक रंग, दो प्रमुख रंग दो सहायक रंग, एक प्रमुख रंग दो सहायक रंग और एक प्रमुख रंग और एक सहायक रंग। कौन सा सही उत्तर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, यह है बारहवां और अंतिम क्वेश्चन। जिस रंग योजना में केवल दो ही रंगों का प्रयोग किया जाता है, जिस रंग योजना में केवल दो ही रंग का प्रयोग किया जाता है, जो रंग चक्र पर, कलर व्हील पर बिल्कुल एक दूसरे के विपरीत स्थिति में अवस्थित होते हैं। स्टेटमेंट ध्यान से सुनो। जिस रंग योजना में केवल दो ही रंगों का प्रयोग किया जाता है, जो रंग चक्र पर बिल्कुल ही एक दूसरे के विपरीत स्थिति में अवस्थित होते हैं, तो वे कहलाते हैं कौन सा रंग? पूरक रंग चक्र, दोहरी पूरक रंग चक्र, विपरीत रंग योजना या उपरोक्त सभी। ये है आपका करेक्ट आंसर। क्या आंसर करेक्ट है, इसका जवाब आप देंगे। और कुछ बच्चों ने जो सही जवाब दिया था, कुछ बच्चों ने मुझसे पूछा था मैडम सनील वो कौन सा रेशा का बना होता है, प्राकृतिक होता है या कृत्रिम होता है? तो बेटा सिंथेटिक आप जला के देख लो, आपके घर में सनील की रजाई होगी, सिंथेटिक कपड़े के बने होते हैं, वो प्राकृतिक रेशों के नहीं बने होते हैं सनील, जिसमें रोए उठाए जाते हैं ना, सिंथेटिक होते हैं। और उसके उस उसकी बनावट के हिसाब से उनके आ, मतलब इस तरह से बना दिए जाते हैं कि उनमें हवा भर जाती है। तो आप सनील के बारे में आपने पूछा था, मैंने आपको बताया। और आप लोग को जो मैंने आज बताया है उस उस पर आप ध्यान देना, उस क्वेश्चन का आंसर देना। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। और मैं कलर जब जब मैंने आपको पढ़ाया है तो मैं चाहती हूँ कि पूरे कलर के प्रति आपकी पूरा का पूरा क्वेश्चन पूरा हो जाना चाहिए। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ। तब तक जाने दो जाने की इजाज़त, बाय बाय।